हेलो स्टूडेंट्स, मैं प्रमोद शर्मा एटलस गुरु की क्लास में मैं आपका विशेष रूप से स्वागत करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि बच्चों की पढ़ाई बहुत अच्छी चल रही होगी। 2020 में एकदम डटे हुए होंगे पूरे जी जान से, और मैं उम्मीद करता हूँ कि आपके कार्यों से, आपके विचारों से, आपकी सक्रियता से और निरंतरता के साथ इस लगन से जो आप कार्य कर रहे हैं उसकी वजह से सफलता अवश्य मिलेगी। बस इस क्रम में मैं भी थोड़ा सा आपके साथ भागीदार इस रूप में बनना चाहता हूं कि आपकी सफलता में कहीं कुछ जरूर कमी यदि रह जाती है तो उसे मैं पूरा करने का प्रयास करूं। बच्चों, आप लोग जैसा जानते हैं ecology environment one of the most important topic, प्राय प्रश्न पूछे जाते हैं। तो यहां पर जो बहुत सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस हैं जो अभी किसी कार्य से अभी हाल फिलहाल चर्चा में रहे हैं टॉपिक, वो ऐसे प्रश्नों को मैं अपने सीरीज ऑफ टॉपिक के माध्यम से डिस्कस आगे करता रहूंगा, है ना। It will continue in the future in a different manner, different kind of important topic which are very popular nowadays, है ना। And today I would like to discuss in front of you one of the most important topic जो आज की डेट में काफी इंपॉर्टेंट है और यहां से निरंतर प्रश्न पूछे जाते रहते हैं, और वह है national park and biosphere reserve और सेंचुरी। ये तीन टॉपिक ऐसे हैं जहां से प्रश्न प्रायः पूछे जाते हैं और उसी में से एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है आपका बायोस्फीयर रिजर्व। इंडिया में कौन-कौन से बायोस्फीयर रिजर्व हैं, क्या-क्या उनकी विशेषताएं हैं, कौन-कौन से राज्यों में हैं, उनके कैरेक्टरिस्टिक्स, उनकी लोकेशन, इन सभी पर चर्चा करूंगा। बच्चों, प्रश्न कैसे आते हैं, what the dimension of the question today I would like to discuss in front of you. कैसे प्रश्न आते हैं कुछ उन पर भी चर्चा कर दें तो आप देखोगे मेनली तीन डायमेंशन से क्वेश्चंस आते हैं। The first and the most important dimension is state, a national park और biosphere reserve and sanctuary with their states. यानी कि ये कह सकते हैं कि बायोस्फीयर रिजर्व, हम आज टॉपिक बायोस्फीयर रिजर्व का कर रहे हैं, तो आप ये कह सकते हैं कि प्राय बायोस्फीयर रिजर्व और उससे रिलेटेड जो स्टेट है उसके साथ मैचिंग वाला क्वेश्चन आता ही आता है। चार इधर होंगे यानी नेशनल बायोस्फीयर रिजर्व होंगे, स्टेट दिया होगा, उनको आपको मिलाना होगा।
या कई बार करेक्टरिस्टिक से आते हैं, या एक तीसरा आता है विशेष रूप से आप देखोगे वहाँ पर कि कौन से लोकेशनल क्रम में है, यानी कि उनका ऑर्डर क्या from north to south and south to north, east to west या वेस्ट टू ईस्ट। या कई बार इसके साथ एक क्वेश्चन और भी हाल के वर्षों में डायमेंशन के साथ पूछा जा रहा है, क्योंकि कई राज्यों में या कई BIOSPHERE RESERVE में या नेशनल पार्क में जल की प्रॉब्लम भी आने लगी है, मानवीय कारणों से या कोई भी ह्यूमन फैक्टर्स हो या नेचुरल फैक्टर, जिसकी वजह से वाटर स्कार्सिटी वहाँ पर जल की समस्या आ रही है और उस वजह से कई बार जीव जंतु परेशान होते हैं। या तीसरा एक कंटेम्प्रेरी डायमेंशन सामने आ रहा है, जो नेशनल पार्क हैं, ये BIOSPHERE RESERVE हैं, उनके आसपास रहने वाले लोगों के साथ ह्यूमन वर्सेस वाइल्ड कॉन्फ्लिक्ट देखा जा रहा है, यानी कि मानव और जंगली जीव जंतु जो हैं उनके बीच में कई बार संघर्ष की स्थिति भी बन जा रही है, ऐसा भी प्रश्न पूछा जा रहा है। तो डिफरेंट डायमेंशन में डिफरेंट तरह के क्वेश्चंस आपके पूछे जा सकते हैं, यानी कंटेम्प्रेरी कुछ हैं, जैसे हाल फिलहाल मान लो कुछ कंटेम्प्रेरी एस्पेक्ट है, जैसे कई केरला वगैरह में कई राज्यों में इस टाइप की घटनाएँ घटी हैं, तो वहाँ से प्रश्न वो नेशनल पार्क या BIOSPHERE RESERVE आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। इसी क्रम में उनके करेक्टरिस्टिक्स को स्पेशली आप ध्यान दें। और चलिए आज हम अपनी क्लास में इन सभी मुद्दों पर चर्चा करते हैं। हालाँकि मैंने नेशनल पार्क, BIOSPHERE RESERVE और सेंचुरीज क्या हैं इसकी चर्चा अपने एक पिछले लेक्चर में दी हुई थी, जो आप लोग जरूर देखिए, है ना। आज क्लास में मैं BIOSPHERE RESERVE पढ़ाने जा रहा हूं, इसको मैं डिफाइन कर दूं बहुत ही ब्रीफ, कि आप सिंपल कह सकते हैं BIOSPHERE RESERVE एक ऐसा विस्तृत वेल डिफाइंड एरिया होता है, यानी कि इसका सुनिश्चित क्षेत्र होता है जिसमें सभी प्रकार के जीव जंतुओं, all type of animals and vegetations, सभी प्रकार की वनस्पतियाँ जितनी भी होती हैं सभी संरक्षित होती हैं, यानी कि जीव जंतुओं का शिकार यानी हंटिंग टोटली प्रोहिबिटेड होती है। और साथ ही साथ जो वेजिटेशंस वगैरह पाई जाती हैं, चाहे छोटी हो या बड़ी हो, कैसी भी हो, उनकी फूल पत्तियाँ घासें, उनका कोई भी इकोनॉमिक एक्टिविटी नहीं किया जा सकता, यानी उन्हें काट के बाहर नहीं बेचा जा सकता।
ठीक है, यह जो प्रोग्राम इंडिया में लाया गया था विशेष रूप से यूनेस्को के द्वारा मैप प्रोग्राम के अंतर्गत, यानी मैन एंड BIOSPHERE RESERVE एक प्रोग्राम चलाया गया था, उस प्रोग्राम के तहत इंडिया में यह लाया गया था। और इंडिया में सबसे पहले नीलगिरी जो नेशनल पार्क था उसको 1987 में, कहीं-कहीं बुक में 86 भी लिखा होता उसके अनाउंस की डेट, और कहीं एप्लिक उसको लागू किया गया। तो 87 मोस्ट ऑफ बुक्स में मिलता है। आप कह सकते हैं इंडिया में पहली बार नीलगिरी नेशनल पार्क को इंडियाज फर्स्ट BIOSPHERE RESERVE घोषित किया गया है ना। और उसके बाद धीरे-धीरे जितने भी हमारे इंपोर्टेंट नेशनल पार्क थे, बड़े थे, जहां पर संरक्षण की विशेष आवश्यकता थी, वहां पर उनको BIOSPHERE RESERVE में घोषित किया गया। खैर, तो कह सकते हैं national BIOSPHERE RESERVE a specific region where hunting and economic activities are totally prohibited and it established by central government, है ना। और कई बार ये इतने बड़े होते हैं कि कई राज्यों में फैले हुए होते हैं और एक BIOSPHERE RESERVE में हो सकता है बहुत सारे नेशनल पार्क भी हों। और जैसा मैंने शुरू में बोला कि ये वेल डिफाइंड एरिया होता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं इसमें तीन क्षेत्र होते हैं, एक कोर जोन होता है, एक ट्रांजिशनल जोन होता है, एक आउटर जोन होता है। कोर जोन एक ऐसा जोन होता है जहां पर किसी भी तरह की ह्यूमन एक्टिविटी, जैसे मान लो कोर जोन है, यहाँ पर किसी भी तरह की ह्यूमन एक्टिविटी अलाउ नहीं होती है, जैसे टूरिज्म या अन्य कोई भी एक्टिविटी अलाउ नहीं होती है, ठीक है। यहाँ पर विशेष प्रायर इंफॉर्मेशन के बेस पर रिसर्च कार्यों से संबंधित लोग केवल यहाँ पर जा सकते हैं। जैसे मान लो आईएफएस ऑफिसर हैं, वो ट्रेनिंग के लिए जा रहे हैं, तो नेक्स्ट BIOSPHERE RESERVE के स्कोर वाले भाग में प्रायर इन्फॉर्मेशन यानी अपने संबंधित अधिकारियों को पहले सूचना देकर इस एरिया में जा सकते हैं। ये इस वजह से क्योंकि कोर एरिया में बहुत ज़्यादा जीव जंतु पाए जाते हैं और विभिन्न प्रकार की एक्टिविटीज वहाँ पर संपन्न करते हैं। यदि मानव का वहाँ पर इंटरफेरेंस होता है तो हो सकता है वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट बढ़ जाए, इस वजह से यहाँ पर। फिर दूसरा जोन जो होता है ट्रांजिशनल जोन, यहाँ पर कुछ एक्टिविटीज हो सकती हैं, जैसे यहाँ पर टूरिज्म के पॉइंट ऑफ व्यू से आप यहाँ जा सकते हैं, घूम सकते हैं, बैठ सकते हैं, ये सब कुछ लिमिटेड एक्टिविटीज हो सकती हैं। और फिर तीसरा होता है आउटर जोन।
आउटर जोन में प्रायः देखा जाता है कि यह क्षतिग्रस्त यदि है तो यहाँ पर नए पेड़ लगाए जा सकते हैं, कुछ और संरक्षित करने का, एक्सपेंड करने का प्रयास किया जा सकता है। तो ध्यान रखना इसमें तीन जोन होते हैं। इंडिया के संदर्भ में जैसा मैंने अभी आपको शुरू में बताया कि इंडिया में जब हम देखते हैं तो इस समय 18 BIOSPHERE RESERVE आपके कंट्री में डिफरेंट राज्यों में मिलता है। इसमें सबसे पहले हम लोग उत्तर में चलते, यदि उत्तर से चलें तो first is cold desert. Cold desert Himachal Pradesh में स्थित है और यह भी बायोस्फीयर महत्वपूर्ण रिजर्व माना जाता है। यहाँ पर चूंकि अधिकांश समय लाहौल स्पीति वैली का जो एरिया है वहाँ पर ये फैला हुआ काफ़ी बड़े एरिया में, यहाँ पर अधिकांश समय बर्फ रहती है, टेम्परेचर माइनस में ही रहता है, इसलिए नाम इसका रख दिया गया कोल्ड डेजर्ट। ठीक है, फिर उसके बाद Nanda Devi in Uttarakhand, one of the most important. Nanda Devi चोटी जो है उसी के सारे एरिया में ये रख, ए, उसी एरिया, उसी का आधार पर नाम रखा गया, उसी के आसपास के एरिया में फैला हुआ। विशेष रूप से यहाँ पर आप कह सकते हैं ये जो मस्क डियर्स वगैरह होते हैं, अन्य कई सारे जंतु विशेष रूप से यहाँ पर पाए जाते हैं। और यह इस रूप में बड़ा महत्वपूर्ण है कि इसी के एरिया में वैली ऑफ फ्लावर्स और अन्य कई सारे इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क भी आते हैं। इस पॉइंट ऑफ व्यू से नंदा देवी को आप लोग ध्यान रख सकते हैं। Then after वहीं कंचनजंगा सिक्किम में है, कंचनजंगा चोटी भी है, उसी के यानी ग्रेटर हिमालय में है और उसी के आसपास के जो ढाल सारे रीजन्स हैं, विभिन्न प्रकार की वनस्पति, विभिन्न प्रकार के जीव जंतु इस पूरे एरिया में पाए जाते हैं। ठीक है, तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। यहाँ पे पांडा वगैरह भी या अन्य जो, अ, हिम तेंदुआ वगैरह हैं, अन्य कई तरह के जंतु बड़ी संख्या में पाए जाते हैं। Then after यहीं पर मानस है जो आप कह सकते हैं असम राज्य में स्थित है और विशेष रूप से हाथियों के लिए बड़ा ही फेमस है। यहाँ पे कई बार ह्यूमन और एलिफेंट के कॉन्फ्लिक्ट आप लोग टाइम टू टाइम सुनते रहते होंगे। यहीं से जो हमारा ट्रेन का कॉरिडोर जाता है वो कई बार हाथियां दुर्घटनाग्रस्त हो जाती हैं, तो चर्चा में बना रहता है, तो पेपर में पूछे जाने की इसकी पूरी संभावना। ठीक, then after Dihang Dibang in Arunachal Pradesh, this is also very important. ठीक है, then after Dibru Saikhowa, Dibru Saikhowa in Assam region है ना, ये भी आप लोग ध्यान रखना। यानी कह सकते हो कि पूर्वोत्तर के राज्यों में in north eastern region Assam is a state where two two biosphere reserve is found there. First is Dibru Saikhowa, second is Manas. ठीक है, then after आते हैं वहीं पर मेघालय में एक बहुत ही फेमस बायोस्फीयर रिजर्व है और वो है नोकरेक।
ठीक है, नौकरेक यहाँ पे लेक भी है, नौकरेक BIOSPHERE RESERVE भी है, नौकरेक आपकी चोटी भी है, यानी कि एक इंफॉर्मेशन से तीन इंफॉर्मेशन लिंक होती हैं। ये कभी भी कई बार चोटी के रूप में पूछ दी जाती हैं, BIOSPHERE RESERVE के रूप में पूछ दी जाती हैं या नौकरेक लेक के रूप में पूछ दी जाती है। ठीक है, ऐसी कंचनजंगा भी याद रखना, कंचनजंगा नेशनल पार्क भी है, कंचनजंगा चोटी भी है, कंचनजंगा BIOSPHERE RESERVE भी है। Then वहीं पर आते सुंदरवन। सुंदरवन भी वेस्ट बंगाल में स्थित एक बड़ा ही महत्वपूर्ण BIOSPHERE RESERVE है, क्योंकि यहीं पर रॉयल बंगाल टाइगर पाया जाता है और बायोडाइवर्सिटी के लिए बहुत ही फेमस है। चूँकि यह रीजन विशेष रूप से फेमस है मैंग्रोव के लिए, तो यहाँ पर विभिन्न तरह के रेप्टाइल्स, मैमल्स, पक्षियाँ बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, इसलिए यह भी इम्पोर्टेंट बनता जा रहा है। अभी हाल के समय में यहाँ पर कुछ रॉयल बंगाल टाइगर और ह्यूमन के कॉन्फ्लिक्ट रहे हैं, इस वजह से चर्चा में रहा है। इसके कुछ द्वीप अभी हाल के समय में डूबते जा रहे हैं, जिससे माना जा रहा है कि जैव विविधता की क्षति हो सकती है, इस कारण से चर्चा में रहा, तो इसको आप लोग ध्यान रखें। या दो तीन साल पहले यहाँ पे एक जहाज दुर्घटनाग्रस्त हो गया था, इस वजह से पेट्रोलियम बड़े एरिया में फैल गया था, इस वजह से पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए इसके बाद जब हम आगे बढ़ते हैं तो एक महत्वपूर्ण रीजन दिखाई देता हमें आपका सिमलीपाल, उड़ीसा में स्थित है। Then इसके बाद यहीं पर नीचे आते हैं शेषाचलम है, जो आंध्र प्रदेश के रायलसीमा क्षेत्र में स्थित है और इस रूप में बड़ा प्रसिद्ध है कि भाई यह इंडिया का एटीन्थ या लेटेस्ट BIOSPHERE RESERVE कहा जा सकता है। ठीक है, तो हो सकता है कभी पूछ दिया जाए। Then after Andaman Nicobar, जहाँ पर डिफरेंट तरह के द्वीपों पर जो वनस्पतियाँ पाई जाती हैं, मैंग्रोव है, मानसूनी है, यहाँ पर सदाबहार वन है, ऐसे घने वनों के क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के बा-, अ, विविध प्रकार के जंतु पाए जाते हैं। तो आप पढ़ोगे विशेष रूप से बायोडाइवर्सिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंडिया का एक बड़ा ही महत्वपूर्ण रीजन माना जाता है। Then gulf of Mannar, यह भी एक महत्वपूर्ण BIOSPHERE RESERVE है, विशेष रूप से प्रवाल वगैरह यहाँ पर मिलते हैं। तो इस रूप में यहाँ पर जैव विविधता, फिश वगैरह विभिन्न तरह के फिश और बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं, तो इसको भी घोषित किया गया। Then after वहीं पे आते हैं नीलगिरी, जैसा मैंने पहले ही कहा, Nilgiri is India, India's first BIOSPHERE RESERVE and it also known as haven of king cobra. याद रहेगा, haven of king cobra. And India में सबसे लंबे लंबे किंग कोबरा सबसे ज़्यादा संख्या में नीलगिरी में ही मिलते हैं और यह केरल, तमिलनाडु और कर्नाटक तीनों राज्यों में फैला हुआ देश का एक बड़ा महत्वपूर्ण BIOSPHERE RESERVE कह सकते हैं। इस BIOSPHERE RESERVE में एक बड़ी फेमस ट्राइब टोड या टोडा ट्राइब मिलती है जो काफ़ी चर्चा में रहती है, आप लोग ध्यान रखिए। Then वहीं पे अगस्त्यामलाई जो विशेष रूप से केरल में स्थित है, एक महत्वपूर्ण BIOSPHERE RESERVE है। ये चर्चा में हाल के समय में इसलिए बनी हुई है क्योंकि इसी BIOSPHERE RESERVE के बीचों बीच से रेलवे गुजरती है और रेलवे के गुजरने की वजह से कई बार दुर्घटनाएँ भी यहाँ पर हो चुकी हैं और हाथियाँ यहाँ पर कई बार मर गई हैं। इस वजह से ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट भी यहाँ पे देखा जाता है कि जैसे कई बार हाथियाँ ग्रुप में आती हैं और गाँव पर अटैक कर देती हैं, है ना। तो इस तरह की घटनाएँ टाइम टू टाइम आप लोग न्यूज में सुनते रहते होंगे। तो इस तरह से ये नेशनल पार्क भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Then after आप इधर आते हो, रन ऑफ कच्छ गुजरात में स्थित है। It also famous for corals और उसके साथ साथ it famous for migratory birds. Cranes यहाँ पे बहुत सारे आते हैं, फ्लेमिंगो आते हैं बड़ी संख्या में। इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। इसके साथ जब हम आगे बढ़ते हैं तो इस रीजन में वहीं पर मध्य प्रदेश आपको मिलेगा जिसमें तीन BIOSPHERE RESERVE दिखाई देंगे, पचमढ़ी, पन्ना और आपका अमरकंटक, ठीक है। तो इस तरह से इन सभी को आप लोग ध्यान रखना। पचमढ़ी ये भी मध्य प्रदेश में, महार अमरकंटक और पन्ना। हाँ, पन्ना लेटेस्ट है बच्चों, अट्ठारहवां जो है पन्ना है, ये शेषाचलम सेवनटीन्थ है, थोड़ा सा करेक्शन कर लेना, ये सेवनटीन्थ है और पन्ना जो है eighteenth BIOSPHERE RESERVE of India. तो इस तरह से देखोगे इंडिया में बहुत सारे मिलते हैं। पन्ना स्पेशली टाइगर के लिए बहुत फेमस है, इस पॉइंट ऑफ व्यू से फेमस है, यहाँ बड़ी संख्या में टाइगर पाए जाते हैं। तो इन सभी को याद रखना। इसमें दो तीन फैक्चुअल बातें। पहला कौन सा, नीलगिरी किस राज्य में सबसे ज्यादा पाया जाता है, तो ध्यान रखना तीन BIOSPHERE RESERVE, Madhya Pradesh is only state where three BIOSPHERE RESERVE is there, है ना। एंड नॉर्थ ईस्ट राज्यों में सबसे ज्यादा कहाँ मिलता है, Assam is a state where two BIOSPHERE RESERVE, one is Manas and another is Dibru Saikhowa are situated there, याद रहेगा। Then after वहीं पर एक बात और ध्यान रखना, अंडमान निकोबार में ये काफी बड़ा BIOSPHERE RESERVE है और उसके साथ आप लोग ध्यान रखना लेटेस्ट पन्ना एटीन्थ है और सेवनटीन्थ आपका शेषाचलम। इस वाले रीजन में, शेषाचलम के रीजन में विशेष रूप से बड़ी मात्रा में आपके इस एरिया में चंदन मिलते हैं, इस रूप में फेमस है। नीलगिरी के आसपास के जंगलों में भी बहुत अधिक चंदन मिलते हैं और टाइगर वगैरह बड़ी संख्या में पाए जाते हैं, इसलिए भी यह काफ़ी फेमस है। तो इस तरह से इन सभी BIOSPHERE RESERVES को विद स्टेट विद करेक्टर आप लोग ध्यान रखना, with location from north to south. इसको आप लोग सिंपल इंडिया का मैप लाइए, पॉलिटिकल मैप ला के उसमें अलग-अलग राज्यों में भर दीजिए कौन-कौन से राज्यों में स्थित है, है ना।
कौन कौन से राज्यों में नहीं है, जब इस पर थोड़ा सा आप ध्यान देंगे तो अपने आप समझ में आएगा। जैसे जम्मू कश्मीर में नहीं है, आपके पंजाब में नहीं है, हरियाणा में नहीं है, यूपी में नहीं है, बिहार में नहीं है। ये भी याद कर कई बार ये भी क्वेश्चन घुमा दिया जाता है या कह दिया जाता है कि भाई इन इन राज्यों में फैला हुआ है। तो आप जब ये भी ध्यान रखोगे कि यहाँ यहाँ नहीं है, यानी कि ये तो पढ़ो ही यहाँ यहाँ है, थोड़ा माइंड में यहाँ यहाँ नहीं है जब रख लोगे तो ये गलती होने की संभावना नहीं होगी। कई बार जोड़ दिया जाता है ये फला नेशनल पार्क इन इन राज्यों में फैला। जैसे मान लो पन्ना, पन्ना नेशनल पार्क प्रदेश उत्तर प्रदेश के साथ छत्तीसगढ़ में फैला हुआ। अब आपको पता नहीं भाई तो मध्य प्रदेश में और यूपी में तो कोई है ही नहीं, तो तुरंत आप काउंटर कर दोगे ना कि नहीं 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 ये स्टेटमेंट ठीक नहीं है। तो इस तरह से इन सभी BIOSPHERE RESERVE को आप लोग एक मैप पर प्लॉट करिए, डेफिनेटली याद हो जाएगा। मेरी सभी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ हैं। Thank you, फिर मिलते हैं हम लोग।